के गाइस वल्कम बैक टू आर अनुदर वीडियो तो कैसे हैं आप लोग होपुली आप बहुत बढ़िया होंगे एंड गाइस मैं भी बहुत बढ़िया आज का जो टॉपिक होने वाला है कि अगर आप पूने आते हो अगर आपको हिंजिवारी लोकेशन मिलता है लेना है तो कंपनी के थोड़ा सा नियर लो भले ही आपके थोड़े से चार्जिस भढ़ जाएं फ्लैट के लेकिन उससे क्या होगा आपका जो टाइम होगा वो बच जाएगा एंड वो टाइम आप कहीं और यूज कर सकते हो तो फिर वेट किस वात का चलो स्टार्ट करते हैं की तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपको पूने होता है इंड पूने में ना मोश्ट्री जो कम्पनी Britain होती है तो खराडी में मगरपत्ता लों्क और ने ज को इसे तो अगर पर 3 फेज तो ओर इन में सुए और उन जो का फेज 2 का 2 km का फेज 2 और फेज 1 का 2 km का फेज 2 फेज 3 का भी 2 km का ऐसे ही जहां पर डिश्टंस वैले वाले हैं अब देखो companies मुश्टरी आपकी कहां बेर लाई कर रही हैं वो आपकी फेज 1 फेज 2 और फेज 3 तीनों में company आये अगर मैं आपको phase 1 की तरफ लेके चलता हूं तो मुश्ट लिए आपको PG मिल जाएंगे बहुत सारे PG मिलेंगे phase 2 में आपको PG बहुत कम मिलेंगे PG कैसे मिल सकते हैं flat as a PG मिल सकता है किसे जैसे मेरे 2BH की का flat ले लिया and मैं इस flat को as a PG उठाना चाहता हूं तो definitely मैं इसे उठा सकता हूं इसे PG बोल सकता हूं और otherwise जो PG होते हैं बैसे प्रॉपर जो PG होते हैं जैसे 4-5 मंदिल की विल्डिंग है and वहां पे आपको एक रूम मिल गया एक रूम में सेरिंग बेसे से सब मिल गया तो वह PG अलग होते हैं जिसमें आपको फूड भी इंक्लूड होता है and ऐसे flat वाले PG में आपको फूड इंक्लूड नहीं होगा फूड के charges आपको अलग देने पड़ेंगे मतलब खुदी बनाना होगा फ्लेट में आपको kitchen बगयरा पूरा setup मिल जाएगा लेकिन आपको food खुड से बनाना पड़ेगा अब देखो अब phase 1 में आपको आपकी companies है जो मैं जानता हूँ persistent है, vipro है, cognigent का भी campus है वहाँ पे और भी बहुत सारी companies है जिनके मैं Accenture है आपकी और भी बहुत सारी companies जो मैं नहीं जानता अब देखो, phase 1 में अगर आपको जाना है तो PG बहुत सारी मिल जाएगा एंड में आपको recommend भी करूंगा अगर आपको phase 1 में होता है तो phase 1 में ही PG या flat ले, phase 2 की तरह ना है क्योंकि distance हो जाएगा तो traffic की वैसे आपका time भी बहुत जादा खराब होगा अब बात आती है phase 2 में, phase 2 में आपकी companies है वह आपकी Infosys, Wipro and देखो दो main companies तो है यहाँ पर पाकी phase 2 में और ज्यादा companies नहीं है यह दो main companies है जिसमें आपकी Infos आती है Wipro आती है तो यहाँ पर आपको आपको फ्लैट बहुत जादा मिल जाएगे यहाँ पर बहुत सारी society यहाँ पांचे तो नहीं बहुत सारी society यहाँ पर आपको फ्लैट मिल जाएगे अब देखो फ्लैट के जो मैं रेट पता दूँ इधर जो फ्लैट के रेट मिलेंगे अगर आप एकदम company के पास में लोगे ना जैसे distance पर सौ मीटर की distance पर तो आपकी फ्लैट के रेट बहुत जादा होंगे आपको unfurnished फ्लैट मिलेगा 24K अरांड 24K के अरांड 2BHK का है ना अगर आप furnished लोगे तो मिलेगा भी नहीं मिलेगा मिलेगा तो 30K अपरोक सपहुंच जाएगा और more than that अगर थोड़ा जिस्टेंस पर लोगे एक किलोमीटर अंदर लोगे तो आपकी फ्लैट बहुत सथे ह आपकी फ्लैट तो नहीं मिलते हैं क्योंकि 1BHK फ्लैट इथर बहुत कम है अब देखो फेस्टू की मैना बता दिया मोश्टली कंपनी आपकी है वह आपकी इंपोसिस और विप्परो और इससे ज्यादा कोई दूसरी कंपनी है अब आती फेस्ट्री फेस्ट्री हो बहुत अबर तो फेस्ट्री में ही लोग वह पर पीजी बहुत कम मिलंगे पीजी आपको मिलते है न वह आपको मिलते हैं एिसे बूलत जए नெ स्वाधी चौघ एंड लचमी चौक तो लचमी चौक और श्फाजी चौक पर बहुत सारी पीजी मिल जाएंगे अपको लेकिन देखो PG में प्रॉलम क्या होती है ना देखो एक फिक्स एमाउंट जाएगा 7500 के एप्रॉक्स आपको मिल जाएगा PG बट टू सेरिंग में मला एक रूम होगा जिसमें आपको दो लोगों को सेर करना पड़ेगा वो रूम है ना जिसमें आपको फूड भी इंक्लूट रहेगा और मैं बता दो देखो में नौथ से हूं तो में को फूड वहां का अच्छा नी लगता था तो भाई मैं बहुत ज्यादा कॉशली आपका फ्लैट जाने बाला है तो वहां मत ले तोड़े और भी तो आप यहां की प्राइज थोड़े कम जाएंगे तो फेज़ बन में तो मुझटी आपको पीजी और ऐसे कर सकते हो सर्वाइक फेज़ आपको फ्लैटी लेना तो फेले टू या थ्री अर्वाद मेट्रो श्टार्ट हो जागी प्रॉपा तरीके से यहां पे तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली बट अभी आप अब आटो चलते हैं कोई दिक्कत नहीं है आटो सेरिंग बेसे पे चलते हैं 20 या 10 या 15 रुपीज लेते हैं वो लोग वन फेज तो एन फेज के लिए तो आपको इसली पड़ जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं आगी उसके लिए भी अब बात करता हूं मैं फेज तरीकी देखो फेज तरीकी बहुत सही है तो सब्सक्राइब कोई प्टर और लोग लोग नई आए तो कोई आपका दौस्त वर्मन पह सकते हें अब देखो आपको खर्चे की बात आति तो क्या बात कर सकते हैं देखो मैंने आपको फ्लैट के बारे बताती है फेज बन, फेज टू, फेज तरी, तीन वह फ्लैट ले सकते है एजिली आपको मिल जाएगा फेज बन में पीजी बहुत मिलेंगे फ्लैट भी मिल जाएगे लेकिन मैं पीजी रिकमेंड नहीं करता क्योंकि भाई वो पीजी में खाना पीन अच्छा नहीं मिलता बट एक चीज के लिए रिकमेंड कर सकता हूँ अगर आप नियू हो मतलब पूर्णी सिटी में नियू हो तो आप क्या कर सकते हो, वन मंत के लिए पीजी ले लो या टू मंत के लिए ले लो अगर आप फ्लेट लेते हो तो आपका खर्चा क्या आने वाला है आपने 2VHK लिया आपने आपको जो रेंट पड़ा वो पड़ा आपको आठारहेजार रुपे का तो आपको जो डिपोजेट देना होगा उसका डबल देना पड़ता है अगर आप पीजी लेते हो तो पीजी में आपका आमांट जाएगा 8000 या 7500 की बीचे आपको पीजी मिल जाएगे जहांगे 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 जैसा आपका फूड भी इंकलूड होता है ब्रेकफास्ट लंच मिलेगा नहीं मिलेगा लेकिन आपका डिनर रहता है यह तीन चीज रहती है लंच मतलब मिल सकता है दाल चावल बगारा और कुछ नहीं मिलने वाला आपको उसमें तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा पीजी करें को मुझे भी अच्छा ही लगता बट एक महीने के लिए अगर आपको सर्वाइब करके पूरी सेटी को जानना है तो इसलिए आप पीजी ले सकते हैं फिर उसके बाद फ्लैट पर मुव और हो जाना एंड जो रेट है ना फ्लैट की जहां पर तो मोश्टली जो लाई करती है नो 16K से 24K तक के लिए बीच में लाई कर जाएंगी वह एरिया वाइस डिपेंड करता है कंपनी की लोकेशन कह आपका फ्लैट कौनसी लोकीशन पाड़ रहा है तो इस बरसे संपर टो भाई मंतली खर्चा कितना हो जाएगा मेरा मैं अगर पूने आ रहा हो ना तो मेरा मंतली खर्चा कितना हो जाएगा तो भाई मंतली खर्चे की बात करूं तो देखो मैं आपको बोलू कि अगर आपने फ्लैट लिया ऐस अपीजी है ना या आपने फ्लैट ले लिया पूरा ट साहरा मलत फूल जितना भी ग्रॉसरी वगेरा सामन आने वाला है वह सारी चीहों को लेकिन 4,000 के प्रॉक्स पड़ जाएगा आपका तो वह इंक्लूड करके 8,500 हो गया यह आपका फ्लैट का खर्चा आने वाला इससे जादा नहीं आएगा हैना अगर आप कुछ अधर खर्च पड़ेगा मलत लेकिन इससे जादा नहीं जाएगा मलत ट्वैल थाउजेंड जा सकता हार्ड ली इससे जादा जाएगा नहीं लेकिन आपके अधर खर्चें सुट्टा बगएरा मानना चाय बगएरा पीने भाई वह अलग है आप उससे न इसमें इंक्लूड नहीं कर सकते फ्लैट के खर्चें में तो वो चीज़ें आपकी अलग हैं बिल्कुल भी जैसे आपको लेकिन ट्रांस्पोर्टेशन का मैं बता दूँ आटो बगएरा चलते हैं रोजाना आपको फाइब डे वर्किंग रहता है और यहां पे बसे बगएरा बहुत चलती हैं मतलब बहुत आपको ज़एगा एक दिन का 400 रुपे हाटली, 40 रुपे से जाधा नहीं होगा, तो आप इंक्लूड कर सकते हो 50 अच्छा नगी तो आपको कहुंचस नहीं बचसे का लेकिन अगर 20 नेदमोरी ऑन्तो ज़स्टा करोंकर चानों ऎज बादें उसे क्लूग सखरोना तो टो पच्छ ऐगा ऐसा कुछ नहीं है तो 22 मिल रहे हैं 20 मिल रहे हैं तो आप एजीली में पूने में सर्वाइब कर सकते हैं आपको फ्लैड मिल जाए क्योंकि यह तेखो एक मैं मैं बताओ ना परिस्नली अगर आपको 22 मिल रहे हैं तो आपको पता है मेरे को खर्चे कहा करने है अ तो वो एक साइकल बन जाते है कि इसके साफ से मुझे ऐसे चलना है क्योंकि अम बेर पाइसा है इसके साफ से मुझे ऐसे चलना है तो डेफिनेटली आप सर्वाइब कर सकते हैं पूरे मात तो 22 में कोई शू नहीं है तो बहुत सारे लोगों को कॉमेंट सारे ते भईया क्य करें क्या करें घफराओं मत्या चिल रोके पूने आओ और सर्वाइब करो बहुत सारी चीजें यहां पर ट्रैवल करने के लिए तो ट्रैवल करो कुछ नया एक्सप्लोर करो और जब घर से बान निकलोगे न तो एक्सप्लोर करने का टाइम कब मिलेगा तो घर से बान निकलो मेरा व्लागिंग चैनल है बैक्सीट इंजीनियर ब्लॉक्स के नाम से तो जिन लोगों ने अभी ते सब्सक्राइब नहीं किया तो हिट था सब्सक्राइब बटन कुछ भी करो भाई सब्सक्राइब कर दो है उस चैनल को बहुत सारे लेटेस्ट ब्लॉग आने वाले हैं और म आपको बैंगलोर की लाइब दताऊंगा कि वहाँ पे फूड कैसा होता है लोकलिटी कैसी है कहां फ्रैट मिल सकते हैं वो सारी चीजें मैं आपको दूसरे चैनल पर बताऊंगा तो जिन लोगों ने सब्सक्राइम नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब कर सकते यो बाई गा